इंदौर के holkar stadium में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए दूसरे वनडे में मैच देखने केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री Jyotiraditya Scindia भी पहुंचे। इस मौके पर NEWS18 से खास बातचीत में उन्होंने कहा कि holkar stadium से उनका भावनात्मक लगाव है। सिंधिया ने कहा कि जैसे भारत आज विश्व पटल पर उजागर हो रहा है, वैसे ही भारतीय क्रिकेट भी विश्व क्रिकेट पटल पर उजागर हो रहा है।
सर, सबसे पहला सवाल, holkar stadium और सिंधिया जी कितना गहरा नाता है?
देखिए, मेरा तो एक भावनात्मक लगाव है, क्योंकि इस स्टेडियम की नींव और इसकी सोच और विचारधारा MPCA के हमारे समस्त परिवारगणों ने साथ में मिलकर रखी थी। और ये उस कालखंड की बात है जब कहा जाता था कि असंभव है इतने कम समय में स्टेडियम को तैयार करना, इतने कम राशि में स्टेडियम को तैयार करना। और मेरा MPCA का संपूर्ण परिवार, हम सब ने साथ मिलकर मेहनत मशक्क़त के आधार पर रिकॉर्ड टाइम में स्टेडियम हमने तैयार किया और सबसे देश में सबसे कम राशि में 40 करोड़ रुपए की राशि में पूर्ण स्टेडियम का निर्माण हम लोग कर पाए थे। और हमने यही सोच विचारधारा रखी थी कि दर्शकों के लिए एक आनंदमय वातावरण तैनात हो और क्रिकेट के प्रेमी के लिए आनंदमय वातावरण तभी तैनात होता है जब पिच और आउटफील्ड दोनों बेहतरीन बन पाए, ताकि एक बहुत दार्शनिक कार्यक्रम, गेम आयोजित हो पाए। और हमारा holkar stadium एक हाई स्कोरिंग पिच सदैव रहा है। holkar stadium में बड़े रोमांचक मैच आयोजित किए गए हैं और उसका एक सबसे बेहतरीन उदाहरण आज हमको देखने को मिला है, जहां करीब करीब 400 रन भारतीय टीम ने स्कोर की है। और ये इस बात का प्रमाण है कि भारतीय टीम की क्षमता कितनी आज बढ़ चुकी है। जैसे भारत विश्व पटल पर उजागर हो रहा है, वैसे भारतीय टीम पूर्ण रूप से क्रिकेट के पटल पर उजागर हो चुकी है। हमारे स्टार बैट्समैन न होते हुए भी, कप्तान न होते हुए भी, विराट कोहली न होते हुए भी, शुभम गिल और श्रेयस अय्यर ने क्या जबरदस्त बल्लेबाजी का प्रमाण यहाँ दिया है। करीब करीब 116-120 प्रतिशत रन रेट के आधार पर उन्होंने स्कोर किया है। और सूर्य कुमार और केएल राहुल दोनों ने अर्धशतक दोनों उस पैमाने पर पहुंचे हैं और आज 400 रन की स्कोर बोर्ड पर लग चुकी है।